चलिए फ्रेंड्स आप सभी का शीतल पिलो हिंदी चानल में बहुत बहुत स्वागत है इस तरह सी डिजाइन आज हम बनाने वाले हैं तो देखिए ये इस तरह से हैं और ये बहुत सुन्दर दिखती है इसे हमने रेड कलर में बनाया हैं तो देखिए ये बहुत सुन्दर दिखती है हमारी डिजाइन तो चलिए आज इसे बनाना आपको सिखा देते हैं तो जो बेसिक है वो ही लगेंगी तो देखिए ये स्केल लगेगी हमें और ये मेजर टेप हमें कपड़े का नाप के लिए और ये कई ची धागे कट करने के ल कमखिए उसके बाद हमें ये चाहिए उसके बाद ये पैंसील चाहिए उसके बाद इससे training अब ये फॉपश्य 32 inch मतलब 32 inch और 26 inch का हमें जो कपड़ा है हो लेना है तो इस तरह से 32 की साइट पे इस तरह से 1 inch हमें इस तरफ से और इस तरफ से भी 1 inch इस तरह से छोड़ देना है ताकि हमें इसमें stitching के लिए हमारी जो corner है वो तो उसके बाद हर एक लाइन हमारी एक एक इंच इस हिसाब से हमें इस तरब से और उपर की साइट्स पे भी लगाते हुए जाना है तो इस तरह से हमें हर एक लाइन बनानी है एक एक इंच की तो इस तरह से बॉक्स बनेंगे उसके अंदर हमें इस तरह से ये देखे ये इधर लाइन आ जाएगे और यह जो लाइन है तो इस तरह से ऐसे आ जाएगे तो इस तरह से हमें डिजाइन बनानी है उसके उपर तो इसी तरीके से बिल्कुल इसी तरीके से हमने यह देखे जो कपड़ा है वो नाप के काटके ले लिया है अब हमें सबसे पहले एक एक इंच को छोड़ देना है तो इस तरह से हमने 32-26 का हमारा जो कपड़ा है वो ले लिया है और अब हमें इसके उपर नाप लगाते हुए जाना है हमारा हर एक कॉलम हमें एक एक इंच का बॉक्स चाहिए उसके लिए हमें इदे के सबसे पहले हमें एदर मार्जिन चोड़ना है शिलाई के लिए मशिन की स्केर से हमें उसी तरीके से एक एक इंच बिल्कुल अच्छे से लगाते हुए जाना है और आखिर तक लगाते हुए जाना है इस तरह से तो देखिए चलिए मैं लगा के आपको दिखा देती हूं यह देखिए बिल्कुल इस तरीके से एक एक इंच पे लगाते हुए तो हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं, स्केल के बारने में मैंने उसमें सब कुछ जानकारी दी हुई है, अगर आपको स्केल चाहिए तो देखिए उसे आगे इस तरह से आपको लाइनिंग खीशते हुए जाना है, एक एक इंच की हर एक लाइन हमें इसी तरीगे से खीशत के ले लेती हूँ, तो देखिए फ्रेंज इस तरह से हमारी एक साइट पूरी हो चुकी है, और अब हम इसकी दूसरी साइट पर भी बिल्कुल उसी तरीके से लाइनिंग लगाते हुए जाएंगे, तो देखिए सबसे पहले हमें एक इंच के उपर हमें लाइन लगानी है, तो इस तरह से बिल्कुल एक इंच पर हमें इस तरह से लाइनिंग लगाना है, तो इस तरह से मेरा डिजाइन का कपड़ा था, उससे आगे मैंने एक इंच लगा दिया है, और उसके बाद इस तरह से हमें हर एक लाइन एक इंच इस तरीके से अखिशती हुए जाना है तो चलिए बिल्कुल इसी तरीके से देखिए तो चलिए मैं यह सब कुछ एक दूसरी साइट का भी यह पूरा करके ले लेती हूँ आप अगर नए हो हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए तो देखिए इस तरह के के बहुत सारे बहुत अच्छे अच्छे डिजाइन वाले वीडियोस है मेरे पास और कुछन है तो इसी तरीके से मैं आपको सिखाऊंगी बिल्कुल सिंपल तरीके से तो देखिए सब कुछ हमारा जो लाइनिंग है खीचके हो चुका है और हमारा आप देख सकते हैं कि हर एक बॉक्स एक जैसा ही है और बिल्कुल इसी तरीके से एक एक बॉक्स एक इंच का है तो उसके उपर देखे पैटरन पे उपर जैसे डिजाइन हमने लगाई है बिल्कुल उसी तरह से ये हमें कपड़े पे उतार लेनी है तो देखे इस तरह से लाइनिंग लगाना है और इस तरह से ट्रेंगल करना है तो देखे इस तरह से एक एक लाइन हमें बिल्कुल इसी तरह से यह देखे इस तरह से खीचते हुए जाना है अच्छे से और कपड़े के ऊपर हमें पैटरनों को बहुत अच्छे से लगा के ले लेना है तो इसी तरह से यह हमें आखिर तक लगा के ले लेना है चलिए यह हमने तीन लाइन को कवर अप कर दिया है तो अब हमें बिल्कुल उसी तरीके से लेके यह देखिए अब हम उपर से आपको फिर से दिखा देते हैं कि कैसे आपको डिजाइन बनानी है इसके उपर तो यह देखिए अब हमें यह तरीक यह हमारा ट्रेंगल हो गया उसके बाद हमारा यह ट्रेंगल उल्टी साइट पर आ जाएगा तो इस तरह से यह देखिए बिल्कुल इसी तर से हम सब कुछ पैटरन लगा के ले देते हैं करते देते हैं तो देखिए फ्रेंट्स इस तरह से हमने ये सब कुछ पैटर्न को कपड़े पे उतार लिया है तो देखिए इस तरह से हमारा पैटर्न बन जाता है तो चलिए सिलाई लगाना शुरू करते हैं तो इस तरह से ले लीजे सिलके और ये दुसरे पॉइंट को इस तरह के से तो इस तरह से हमने सिलाई लगा दी और अब हमें बीच में अंगोटा रखना है और इस दागे को खीचना है इस तरह से और ये जो दो पॉइंट है इनको मिलाना है और बिल्कुल टाइटली अच्छ से टाइट कर दीजे ताकि ये खुले नहीं तो इसी वज़े से मैं बोल रही हूं तो चलिए आगे देखिए इस तरह से अब हमें इस बाजू का लगा देना है दूसरी लाइन है हमारी उसके ऊपर हम सिलाई कर रहे हैं देखे ये दूसरा पॉइंट तो इस तरह से ये दो बैठाना है और धागे को कट करके लिना है दो तीन बार अच्छे से टाइट पाक कर दीजे ताकि ये बाद में खुले नहीं अच्छे से टाइट बैड जाए तो ये देखे इस तरह से अभी है ये लाइनिंग हम बिल्कुल इसी तरह से सिलाई करनी है मैं इस लाइन को पू इस तरह से हमें बनाना है और इस तरह से हमें इसको पैक करना है अच्छे से तो रुकाट देना है धागे को तो देखिए इस तरह से हमने ये दूसरी वाली लाइन तो आपको सिला के दिखा दी तो चलिए अब हम आगे थोड़ा कुछ बना देते है उसके बाद हम दूसरी लाइन को बना के आपको दिखा देते हैं तो यह देखे यह जो अभी हमने लाइनिंग सीली है तो वो इस तरह से दिखाई देती है हमें तो चले उसके आगे वाला जो ट्रैंगल है उसे सिल के हम आपको दिखा देते हैं देखे आप इसमें कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं तो देखे यह दूसरा पॉइंट है हमारा और अब यह तीसरा वाला पॉइंट है हमारा और अब यह हमारा बीच वाला जो हमने पहले सिला था वह फर्स्ट पॉइंट है तो चली इसे भी हम सील के ले लेते हैं तो इस तरह से हमारा ट्रेंगल तैयार हो जाता है और अब हमें बीच में अंगुठा रखके उसे खीचना है तो देखिए बैटरन की तरफ आप देख सकते हैं बिल्कुल वही है ट्रैंगल इस तरीके से हमें सिलाई लगा देनी है तो देखा आपने इसी तरीके से हमने सिलाई लगा देनी है तो इस तरह से हमने सिलाई लगा देने के बाद हमें बीच में अंगुठा रखना है इसको और धागे को खीचना है धीरे-धीरे करते हुए इस तरह से बिल्कुल अच्छे से धीरे-धीरे खीचिये उसके बाद ये जो थ्री हमारे पॉइंट मिले है उनको हमें अच्छे से जोड देना है और अच्छे से टाइटली पैक करन है इनको और इस तरह से हमें अभी एक ट्रैंगल आपको सिला के दिखा दिया है तो चलिए आगे का भी मैं अभी आपको कुछ सिलाई करके दिखा देती हूं तो ये देखें फॉर्स्ट पॉइंट है हमारा उसके बाद ये दूसरा वाला पॉइंट है हमारा और ये अभी हम हमारा दूसरा हो गया और अब हम तीसरा वाला इसको सिलाई करते हैं और ये तीसरा हो गया फिर से हमें फिर से फिर से फिर से पॉइंट पर आ जाना है और ये इस तरह से हमें ट्रैंगल हो जाएगा उसके बाद हमें इस तरह से खीचना है धागे को और ये पॉइंट मिल ज ले लीजे, मसीन का धागा हो तो ये मेरा बहुत टाइटली धागा था इस वज़े से मैंने सिंगल ले लिया इसको, तो आप मसीन का धागा हो तो डबल करके ले लीजे और अच्छे से इनको सीलाई कर दीजे इसके उपर, डिजाइन के उपर तो देखे, इस तरह से इस डिजाइन में आप कही से भी शुरुआत कर सकते हैं ट्रेंगल बनाने ले आप कही से भी फर्स्ट पॉइंट ले सकते हैं लेकिन जब आप जिदर से शुरू करेंगे, उधर ही आपको सिलाई करते हुए जाना है पॉइंट पे, उसी पॉइंट पे तो इस तरह से देखे, फर्स्ट पॉइंट से मैंने इधर से शुरू किया था फिर से वुदरी में आ गई सिलाई करते हुए तो इसी तरह से आपको सिलाई लगा देनी है और इस सभी पॉइंट को मिलाना है और अच्छे से टाइटली पैक बेठा देना है एक जिगह पे और अच्छे से टाइट कर दीजिए ताकि ये बाद में खुले नहीं इस वज़े से मैं बोल रही हूँ तो ये देखे, इस तरह से हमने ये दो तीन टैंगल सिल्के आपको दिखा दिया है तो उसके बाद इस तरह से हमें ये देखे, बिल्कुल इसी तरह के से अच्छे से सिलाई लगा देनी है तो ये फर्स्ट पॉइंट दूसरा हो गया अब हमें तीसरा इस सिलना इस तरह से और जो पहला है उसी के ऊपर आ जाना है हमें और इस तरह से हमें धागे को खीचना है अच्छे से और धागे को खीचने के बाद हमें इसी तरीके से ये जो पॉइंट है हमने मिला है उनको अच्छे से टाइटली पैक कर देना है दो तीन बार इसे हमें सिलाई करके ले लेना है तो देखे इस तरह से हमने कुछ ट्रेंगल आपको सिला के दिखा दिये है तो चलिए उसके पास वाली जो लाइन है उसे भी हम देख लेते हैं अभी तो देखे फ्रैंस इस तरह से हमने ये तीन लाइन आपको सिलाई करके दिखा दिये हैं तो चलिए आगे वाला जो ये ट्रेंगल का है इसे भी हम सिलना शुरू करते हैं तो देखे ये ट्रेंगल वाला जो है वो लाइन हम सिलना शुरू करते हैं तो अब हमें इस तरब से शुरू कर देते हैं तो इसमें आप कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं तो देखें इधर से मैंने फर्स्ट पॉइंट ले लिया अब हमें इधर दूसरा वाला पॉइंट को शिलना है और इस तरह से और अब हमें ये तीसरा वाला पॉइंट इस तरह से शिलाई कर देना है और अब हमें ये हमें फिर से फर्स्ट पॉइंट पे आ जाना है इस तरह से हमने फिर से पहला वाला पॉइंट शिलाई करके ले लिया है और अब हमें बिल्कुल उसी तरीके से अंगुठा बीच में रखना है और ये जो धागा है हमारा इसे दीरे दीरे खीचना है और जो कपड़ा है बीच वाला हमें उसे पीछे खिसका देना है ताकि पीछे धकल देना है ताकि ये पीछे वाल चली जाए और इस तरह से हमारे सभी point एकटा हो जाए और उधर हमें इस तरह से अच्छे से pack करना है तो इसी तरह से triangle हमें सिलाई करते हुए जाना है तो चलिए ये जो line है इसको भी मैं थोड़ा बहुत सिलाई करके आपको दिखा देती हूँ तो चलिए अभी मैं सिलाई करती हूँ तो ये देखे इस तरह से बीच में आपने देखा होगा भी मैंने आपको दिखाया कि ये square तयार हो जाता है इस तरह से तो चलिए ये आगे का triangle जो है वो line बना के आपको दिखा देती हूँ तो चलिए तो चलिए ऑमें सिलाई पारे उड़ा होगा थालिए वो ईयाके आपको देखाया राज़ाव जाबगाः certified वोमेज़ाग तो है वोला के वोगगाई गर्वाकोई जाए पारे देती हूजवाश है वोग 5 आपको ंपको 2 चलिए में आपको खा के अपको दोगको तो देखिए फ्रेंग्स इस तरीके से हमें ये ट्रैंगल भी सिलाई करते हुए जाना है और इसी तरीके से हमें जिदर जिस डारेक्शन में हमने जो सिलाई जो पैटर्न लगाया है तो उसी डारेक्शन में हमें इस तरह से उदर के पॉइंट सिलाई करते हुए ले ले हैं तो चलिए आगे वाली जो लाइन है उसे चलाई करते है अब हम तो इस तरह से यह पॉइंट सिलना है हमें और ये इस तरह से ये दूसरा वाला पॉइंट हमें सिलना है इस तरह से देखे तो इस तरह से सिलाई करने के बाद अब हमें क्या करना है इन दोनों पॉइंट को हमें इस तरह से हमें सब कुछ चिलाई करके ले लेना है और सिर्फ जिदर जिदर हमारा जो हमने पैटरन डाला है जो डिजाइन लगाई है सिर्फ उदर ही हमें सिलाई लगा देनी है ना कि जो हमारा जो बॉक्स कुले है उसमें हमें बिल्कुल भी सिलाई नहीं लगानी जिदर हमने जिस डा को बस आपको शिलाई लगा देनी है और पकड़के उन दोनों तो हमारा दीजाइन के आहें इस तरह से उसन है पैटरन के ही ज़ी लगाना है जर्ट से परया है यह प Tribe है इतने तक अपरा बंचे स्केल है तो यह देखे है की का इस फ्रण्ट लुक Corpsem प्रब्रेंटी बिटीर ya nisन perform का धर लिग्र आसके सब्स्क्राइब में उतार कि प्रइब च्राइब हो keywords या फिर जो आपके पास cotton है वो डाल सकते हैं तो चलिए मेरे पास cotton था इस size का मैंने अंदर वाला तकिया नहीं बनाया था इस वज़े से मैं इसी cotton को डाल के आपको दिखा देती हूँ तो आप हमारे चैनल पे नए हो और इस तरीके के वीडियो आपको देखना बहुत पसंद है तो मैं आपके लिए इससे भी बहुत बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूँगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपके पास मेरा वीडियो आ जाए आपको पता चल जाए तो देखे इसका कलर भी बहुत सुन्दर है और यह बहुत सुन्दर लगता है तो इस तरह के से हमारे डिजाइन तयार है नमस्कार